आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए हमसे क्या बोला गया है कि in an ammeter 5% of the total current passing through galvanometer, ठीक है, 5% जो करंट है वो galvanometer से पास करता है जिसका रेजिस्टेंस G है, एंड रेजिस्टेंस S रिक्वायर्ड कितना होगा, shunt हमें कितना कनेक्ट करना पड़ेगा वो पूछा है, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं galvanometer का सर्किट कैसे होता है वो देख लेते हैं। देखिए किसी भी galvanometer में देखिए G इधर ऐसे होता है और इसका रेजिस्टेंस क्या दिया है G, ठीक है, ये galvanometer है और इसके पैरेलली हम एक shunt रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं जिसकी वैल्यू S पूछी है इनने और बोला है देखिए इधर से टोटल करंट पास होगा I करंट, और जितना galvanometer में जाएगा उसको हम आई जी ले लेंगे और जितना shunt में जाएगा उसे हम आई एस ले लेंगे, ठीक है। तो इन लोगों ने क्या बोला कि 5% of the total current passes through the galvanometer, तो आई जी की वैल्यू क्या दी है 5% यानी five by hundred of total current यानी आई, ठीक है, ये वैल्यू मिली हमें। और अगर हम देखिए यहाँ पे आ, अगर हम करंट डिवाइडर फार्मूला लगाते हैं, ठीक है, कि आई जी और I S, current divider एक फार्मूला होता है। देखिए आई जी, अगर हमें इस इसका करंट निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, इसका रेजिस्टेंस अपॉन टोटल रेजिस्टेंस दोनों दोनों का, ये पैरेलल सर्किट के लिए होता है, ठीक है। और इस आई जी आई जी निकालना होगा हमें तो एस ये होगा ऐसे देखिए S upon S plus G into total current I, sorry मैं कैपिटल G लिख लेता हूँ, S plus G into I, ठीक है, ये होता है। और अगर हमें आई एस निकालना होगा तो आई एस इक्वल टू ये देखिए G upon G plus S, ये ऐसे होगा G upon G plus S multiply by I, ठीक है, ऐसा होगा ये। तो इस तरह जो है हम करंट डिवाइडर फार्मूला से नि, निकाल सकते हैं। तो हमें क्या बोला है कि 5% करंट जो है galvanometer से पास कर रहे हैं, तो हम देखेंगे आई जी की जगह five by hundred into I लिखेंगे और हमें जी देखना है कि ये S की वैल्यू कितनी होती है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे किया जाएगा इसको। ये हो जाएगा आई जी, देखिए अब वही लिखेंगे हम I G equals to S upon S plus G, again capital लिखना भूल गया मैं, ठीक, I G upon S plus G into I ये लिखेंगे। और आई जी की वैल्यू क्या है five by hundred into I, तो ये हो जाएगा five by hundred into I is equals to S upon S plus G into I तो ये आई आई कैंसिल ठीक है? तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे अगर हम सबको तो ये हो जाएगा five S plus five G equals to hundred S. तो फिर यहाँ से देखिए five G equals to hundred S minus five S ninety five S. तो एस की वैल्यू क्या आ गई देखिए, ये होगा five by ninety five of G which is one by nineteen G. तो देखते हैं जी बाई नाइनटीन जो है सेकेंड ऑप्शन जो है अपना सही हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।